नमस्कार आप देख रहे हैं नैशन भारत में राकिश पुरे प्रदेश में भीशन सित लहर लगतार चल रहा है पहारों पर हो रही बर्फबारी की कारण मैदानी इलाकों में ठंड जो है वो काफी अपना प्रकोब दिखाना शुरू कर दिया है पश्मी विशोप के कारण मं चारण जो लोग हैं अपने घरोएं कैद ञोगे बाहरों में कैद हो यह बा मुश्किल ही अपने घरों से बाहार निकल रहे हैं और जुरोत की चीजह ने के लिए बौहार निकल लें वना जो घर्म ll allied अपने आपको मुनासित नहीं समझ रहे हैं सरकों पर उफानों के प्रि किसे हैं वो जला कर अपने आपको रहात महसूस कर रहे हैं और ठंड को टकर देनी की जो कोशिश है लकरी जला कर वो कर रहे हैं और इसी के सासाथ प्रशाशन के तरफ से वैसे लोगों को अभी तक अलाव की व्यवस्ता नहीं कराए गई है जिने वाके में जरूरत है और जो समय के समय में बदलाव काफी किया गया यानि कि अब जो भी असकूल है वो नौ बज़े के बाद ही खुलेंगे चाहो नरसरी से लेकर क्लास टुल तक के स्कूल में समय साड़ीनी में बदलाव किया गया ताकि कोई भी बच्चे थंड से प्रभावित नहों सके इसी किसासत जो स्कूल की जो टाइमिंग है सारी स्कूल के टाइमिंग में बदलाव किया गया है और एक मैंतरपूर्ण बात मौसम विभाग ने अगले दो से तीन दिनों के लिए शीतलहर का अलेट बेश जारी किया है और आपको यह भी हम बताते चले की विभाग का यह कहना है कि बढ लेटिस्ट खबरों से जुड़े रहने के लिए हमारे चैनल नीशन भारत को सब्सक्राइब करे और बेल आइकन को दबाए ताकि कोई खबर छूट न पाए